महाराष्ट्र और jharkhand विधानसभा चुनाव के बीच सियासत तेज है, खास करके jharkhand में जिस तरीके से bjp के सामने तमाम विपक्षी दल खड़े हैं, वहां पर सियासत बहुत ज्यादा तेज होती लगातार जा रही है। इसी बीच आरजेडी के ऊपर युवा चेतना के प्रमुख रोहित कुमार सिंह भड़क गए हैं और उन्होंने tejasvi yadav पर जमकर हमला बोला है। जी हां, युवा चेतना के प्रमुख रोहित कुमार सिंह ने tejasvi yadav पर बड़ा हमला बोला और कहा कि 23 नवंबर को जब नतीजे आएंगे तो tejasvi yadav के पैर के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। रोहित कुमार सिंह ने यह भी कहा कि अब बिहार में, अ, जंगल राज नहीं आने देंगे, यानी कभी भी आरजेडी को सत्ता में बिहार में नहीं आने देंगे। वहीं जो आरजेडी jharkhand में पहुंची है और चुनाव जीतने का दम भर रही है, उस आरजेडी को jharkhand में भी नहीं जीतने देंगे। साथ ही रोहित कुमार सिंह ने यह भी कहा कि तेजस्वी से बिहार संभला नहीं जब उनके पास सत्ता थी और अब jharkhand ठीक करने चले हैं। रोहित कुमार सिंह ने यह भी कहा कि बिहार और देश और jharkhand maharastra इंडी गठबंधन के खिलाफ है और ये जो वादे कर रहे हैं पूरे देश को पता है कि इनके वादे पूरी तरीके से खोखले होते हैं, इनकी कथनी और करनी में फर्क होता है, इसीलिए जनता अब आरजेडी पर, congress पर विश्वास नहीं करती है और जो tejasvi yadav jharkhand में दम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं उन tejasvi yadav से एक वक्त बिहार नहीं संभला था, अब वो चले हैं jharkhand को संभालने। ऐसे में जिस तरीके से 23 नवंबर को चुनावी नतीजे महाराष्ट्र और jharkhand के आने वाले हैं 23 तारीख को, उस दिन tejasvi yadav के पैरों के नीचे से और इंडिया गठबंधन वालों को अपनी हैसियत पता हो जाएगी, ऐसा रोहित कुमार सिंह युवा चेतना के प्रमुख कह रहे हैं। फिलहाल जिस तरीके से रोहित कुमार सिंह tejasvi yadav पर भड़के हैं और उन्होंने, अ, कड़े शब्दों में tejasvi yadav पर हमला बोला है, उस पर आपकी राय क्या है कमेंट में जरूर बताइएगा और रोहित कुमार सिंह क्या कुछ अपने बयान में कह रहे हैं वो सुनते जाइएगा।
बिहार में हो रहे चार सीटों पर उपचुनाव में राष्ट्रीय जनता दल और उनका इंडी गठबंधन बुरी तरह से पराजित होने जा रहा है। तेजस्वी प्रसाद यादव जी, आपके बड़बोलेपन को, आपके बनावटीपन को, आपके नकलीपन को राज्य की सम्मानित जनता ने प्रमाणित रूप से सत्यापित कर दिया है। और 23 नवंबर को जब रिजल्ट आएगा तो आपके पैर के नीचे की जमीन चली जाएगी। राज्य की जनता को आपके माता-पिता ने सरकार में रहते हुए शोषण का केंद्र बना दिया था। अब राज्य की जनता जंगल राज के चादर के अंदर नहीं जाने वाली है। राज्य की जनता ने जंगल राज से लड़ाई लड़के राज्य को आपके परिवार के गंदी राजनीति से मुक्ति दिलाई है। अब फिर से वह दौर नहीं आएगा। चारों सीटों पर हो रहे उपचुनाव में आपका दल, आपका गठबंधन बुरी तरह से पराजित होने जा रहा है। रही बात jharkhand में जो चुनाव प्रचार में आप व्यस्त हैं, पहले अपने आधार वाले राज्य बिहार को तो संभालिए।
फिर जाइएगा jharkhand और maharastra प्रचार करने। गए थे आपके दूत लोग हरियाणा, बहनोई का जमानत नहीं बच पाया। इसलिए परेशान मत होइए, उतावलापन मत दिखाइए। राज्य की जनता ने रिजेक्ट कर दिया है, अब आने वाले समय में कुछ होने वाला नहीं है। बिहार प्रगति के पथ पर बढ़ रहा है, देश विकास के पथ पर बढ़ रहा है। अब आप लोगों के बात में बिहार और देश की जनता नहीं आने वाली है।